डीडवाना दलित महिला के साथ सामूहिक दुष्कर्म का मामला मीडिया पर सामने आकर पीड़िता ने बताई अपनी आपबीती। पाँच से अधिक दरिंदों ने पीड़िता के साथ किया था दुष्कर्म। पीड़िता बोली, पुलिस दिलाए मुझे इंसाफ। भीम आर्मी ने पीड़िता को मुआवजा देने और सभी आरोपियों की गिरफ्तारी की मांग की। डीडवाना थाना क्षेत्र की एक दलित महिला के साथ रुपए उधार देने का लालच देकर पाँच लोगों द्वारा दुष्कर्म किया गया था। इस मामले में तीन आरोपियों को पुलिस ने डिटेन कर लिया है। वहीं आज पीड़िता मीडिया के सामने आई और उसने अपने साथ हुई दरिंदगी और आप बीती बताई। पीड़िता ने कहा कि आरोपियों ने उसे रुपए देने का लालच देकर बुलाया और उसकी आबरू लूट ली। वहीं अब पीड़िता ने पुलिस से सभी आरोपियों को गिरफ्तार कर उसे न्याय दिलाने की मांग की है। पीड़िता ने बताया कि वह बेहद गरीब है और उसे कुछ रुपयों की आवश्यकता थी। इस पर रामदेव नामक एक व्यक्ति ने उसे रुपए उधार देने की बात कहकर डीडवाना में एक होटल में बुलाया और उसके साथ दुष्कर्म कर अश्लील फोटो वीडियो बना लिए, जिन्हें वायरल करने की धमकी देकर उसके साथ दुष्कर्म किया। इसके बाद उसने पीड़िता के मोबाइल नंबर कुछ अन्य लोगों को भी दे दिए, जिन्होंने भी पीड़िता को रुपए देने का झांसा देकर उसके साथ दुष्कर्म किया। पीड़िता का कहना है कि उसे इंसाफ चाहिए। इसके लिए पीड़िता ने सभी आरोपियों को जल्द से जल्द गिरफ्तार कर उन्हें सजा दिलाने की मांग की है। वहीं दूसरी ओर भीम आर्मी ने इस मामले को लेकर पुलिस प्रशासन से सभी आरोपियों की गिरफ्तारी की मांग करते हुए पीड़िता को एट्रोसिटी एक्ट के तहत मुआवजा देने और उसका पुनर्वास करने की मांग की है। साथ ही ऐसा नहीं होने पर आंदोलन की चेतावनी दी है।
मुझे होटल में लेके गया था। होटल में ले जाके मेरे साथ में गलत काम किया और मेरी फ़ोटो खींच ली। फिर मैंने आए धमकी दी कि मैं तेरी फ़ोटो नेट पर चढ़ा दूँगा और तू घर का कहेगी तो मैं तेजाब डाल दूँगा। तो मैंने घर का नहीं किया था और मैंने सात आठ लोगों ने मिलकर मेरे साथ में गलत काम किया। गलत काम के बाद में मैंने रिपोर्ट दर्ज करवाई। अब मुझे न्याय चाहिए।
डीडवाना जिला डीडवाना थाना क्षेत्र के अंतर्गत एक दलित महिला के साथ में गैंग रेप हुआ है और सात आठ लोग लोगों ने मिलकर एक महिला के साथ में बलात्कार किया है और एक व्यक्ति है उस घटना को अंजाम देता है, शुरुआत करता है। और घटना इस प्रकार है कि पाँच हज़ार रुपये उधारी के नाम पर इस महिला को पूरी तरीके से ब्लैकमेल किया और सात आठ लोगों ने इस महिला के साथ में यौन शोषण किया। और अब इस मामले में घटना हो जाने के तीन दिन, चार दिन बाद मतलब रिपोर्ट देने के तीन चार दिन बाद अभी तक तीन आरोपी गिरफ्तार हुए हैं, शेष आरोपी बाहर है।
और पुलिस बोल रही है हम गिरफ्तार कर लेंगे। नामजद पांच आरोपी है और दो तीन अन्य व्यक्ति है। हम चाहते हैं कि नामजद सहित जो जितने आरोपी हैं उनको तुरंत प्रभाव से गिरफ्तार किया जाए, जिससे पीड़ित परिवार को न्याय मिले। मैं भीम आर्मी का प्रदेश महासचिव होने के नाते ये कहना चाहता हूँ पुलिस प्रशासन को कि इस मामले में ढिलाई नहीं बरते, अन्यथा भीम आर्मी जिला स्तर पर बड़ा जन आंदोलन करेगी।
कंपनसेशन की जो मांग होती है, जो मुआवजे की, उसके लिए आपने क्या मांग?
बिल्कुल आपकी बात तीन सौ छिहत्तर डी में S C S T atrocity के तहत आठ लाख पच्चीस हज़ार रुपये की आर्थिक सहायता मिलती है, वो भी इस, इसको तुरंत प्रभाव से दिलाई जाए। और इनको धमकियां दी जा रही है, गांव से निकालने की बात की जा रही है, तो इनको राजस्थान सरकार इनको आशियाना उपलब्ध करवाए और जो भी जितनी भी तरह की आर्थिक सहायता मिलती है, जितनी तरह की योजना का लाभ मिलता है, इनको योजना का लाभ भी दिलाया जाए।